Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि हम घर पे करने वाले हैं एक home studio का सेटअप रेडी। और आप मेरी हालत देख चुके होंगे क्योंकि मैं अभी कंस्ट्रक्शन के काम में लगा हुआ हूँ। तो मैं आपको पूरा सेटअप दिखाने वाला हूँ। ये आप पीछे मेरे देख रहे हैं, ये हमारा घर है और ये हमारी ऊपर छत दिखाई दे रही है आपको। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ हमारी छत पे और वहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि हम किस प्रकार से अपना home studio है वो रेडी करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, ये मेरा घर है, यहाँ से हमारी एंट्री होती है और यहाँ से हम एंट्री करके जाएंगे छत पे। तो ये हमारी सीढ़ियाँ लगी हुई है छत पे, अभी हम छत पे जा रहे हैं। तो पूरा सेटअप हम आपको छत पे दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से हम रेडी कर रहे हैं। अभी काम चल रहा है उसका, चिनाई का, तो कंस्ट्रक्शन अभी हो रहा है। जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होता है मैं आपको दिखाता जाऊंगा किस प्रकार से हम रेडी कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारी पूरी छत है और यहाँ पर हमने एक रूम सेट किया है, ये हमारा रूम है। और यहाँ पे आ गया ये पूरा स्टूडियो का सेटअप। तो आप देख सकते हैं ये हमारा होगा यहाँ पे स्टूडियो, यहाँ पे कंप्यूटर वगैरह और जो लाइट वगैरह और जो ग्रीन स्क्रीन लगने वाला है वो हम लगाएंगे। और ये हो गया हमारा ऑडियो रिकॉर्डिंग का स्टूडियो, यहाँ पे हम माइक वगैरह लगाने वाले हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा जो है हमारा रिकॉर्डिंग का काम चलेगा इस जगह पे। और ये हो गया हमारा लेट बाथरूम अटैच हो गया। ये पूरा का पूरा है वो रूफ टॉप का एरिया है। यहाँ पे आप देख लीजिए, ये पूरा पूरा कंस्ट्रक्शन चल रहा है अभी। तो जैसे जैसे ये कंप्लीट होता है मैं आपको दिखाता जाऊँगा। और लो बजट में हम इसको बिल्कुल लो बजट में तैयार करने वाले हैं। तो मैं आपको पूरा बता दूंगा कि कितना बजट इस पर लगने वाला है। तो आप वीडियो पूरा देखना, कंप्लीट देखना। हमारा जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो लगभग पूरा होने वाला है। अभी ये गेट पे आ गया है, तो ये आप देख रहे हैं, ये इधर वाला रूम है और ये हमारा स्टूडियो का सेटअप वाला रूम है। ये लेट बाथ हो गया और आगे वो हमारा स्टूडियो रिकॉर्डिंग के लिए सेटअप वाला है। तो ये यहाँ तक आ गया, लगभग छः फीट की ऊंचाई इसके आगे। इसको दो फीट अभी और करने वाले हैं हम, टोटल इसको आठ फीट रखेंगे। उसके बाद में इसके अंदर अकोस्टिक फोम वगैरह लगाएंगे और माइक वगैरह लगाएंगे, तो पूरा सेटअप आपको दिखाने वाले हैं। और ये इधर हमारा स्टूडियो का पूरा रूम हो गया, इसके अंदर ग्रीन स्क्रीन, रिंग लाइट, वो सब चीज़ें लगने वाली है। तो ये देखिए काम चल रहा है अभी।
देखिए दोस्तों, इसकी हमने छत लगा दी है और जो सीमेंट की फाइबर आती है, जो सीट आती है, वो सीटें हमने लगाई है रूम के अंदर।
ये आप देख सकते हैं, सीमेंट की फाइबर सीट है, ये सीटें लगाई है हमने और बिल्कुल ही सस्ता प्रोग्राम सेट किया हमने, पूरा पूरा सस्ता सेटअप है पूरा पूरा। तो इसकी छत हमने लगा दी है और इधर जो हमारा recording studio है उसकी छत हम लगाने वाले हैं सीमेंट की आरसीसी वाली छत, जिसकी छत हमने अभी बाकी रख रखी है, अभी तक लगाई नहीं है। तो ये हमारा स्टूडियो सेटअप है, ये इसकी छत लगनी अभी बाकी है। बाकी जो पूरा रूम है वो देख सकते हैं आप, पूरा रूम रेडी हो गया है स्टूडियो का। ये देखिए छत लग के रेडी हो गया है। तो अभी हमारा कंस्ट्रक्शन का काम है वो लगभग पूरा हो गया है। इस पे प्लस्तर बाकी रहा है, कलर बाकी रहा है और दीवारों पे जो कलर होना है या वॉलपेपर लगने हैं वो बाकी रहे हैं। अकोस्टिंग फोम वगैरह इसके अंदर हम लगाने वाले हैं, वो भी बिल्कुल सस्ते जुगाड़ के अंदर हम लगाएंगे और पूरा आपको बताएंगे कि कितना इसके ऊपर खर्च हमारा बैठ रहा है और कितने रुपए में हम स्टूडियो तैयार कर लेते हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो गाइस ये देख लीजिए आप, प्लस्तर हो रहा है, स्टूडियो के आगे भी हो रहा है और एक्स्ट्रा जो रूम बनाया था हमने उसके आगे भी हो रहा है। और अंदर से मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ। एक दो साइड हमने कर दिया है प्लस्तर और एक दो साइड ये ब्रिक्स दिख रही है आपको, यहाँ पे भी प्लस्तर होने वाला है। और इसकी भी हमने छत लगा दी है, ये आरसीसी छत लगाई है हमने, इसकी भी छत कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे प्लस्तर होना भी बाकी है। इस एक दीवार के हमने प्लस्तर कर दिया है, बाकी बाहर हो रहा है अभी। और जैसे जैसे काम आगे बढ़ता है मैं आपको सब कुछ दिखाता जाऊंगा। इधर से आप देख सकते हैं स्टूडियो का पूरा व्यू।
तो अभी हमारा दोस्तों प्लस्तर हो रहा है सीमेंट का, पूरी दीवारों पे प्लस्तर होगा। तो लगभग दीवारें हो चुकी है, कुछ दीवारें बची हैं जो अभी हो रही हैं। और ये देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर कारीगर लगा रखे हैं जो कि प्लस्तर कर रहे हैं, जो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी हमारी हो रही है लाइट की फिटिंग स्टूडियो के अंदर, जो कि हम ओपन फिटिंग करवाने वाले हैं। ये देखिए पाइपें लगा रखी है वाइट कलर की, ये ओपन फिटिंग होगी दीवार के ऊपर। और ये देखिए इस प्रकार से, और स्टूडियो के अंदर भी ये देख सकते हैं आप लाइट के बोर्ड लगे हुए हैं। ये पूरी लाइट की फिटिंग आज हो रही है। ये देखिए मिस्त्री लगा हुआ है, ये फटियाँ लगा दी है हमने, लाइट की बोर्ड लगा दिए हैं। लगभग फिटिंग है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है।
तो दोस्तों अभी हमारा छत के नीचे जो है छत है वो लगने वाली है। यहाँ पर हम छत में वॉलपेपर लगाने वाले हैं। तो इन्होंने लोहे की पाइप है वो फिटिंग कर दी है। दो मिस्त्री लगे हुए हैं, इन्होंने लोहे की पाइप ये आप देख सकते हैं जो ब्लैक कलर की आपको दिखाई दे रही है, ये इन्होंने यहाँ पर दीवार पर फिटिंग कर दी है। और अभी इस पे लगने वाला है वॉलपेपर जो कि मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। ये देखिए इस प्रकार से इन्होंने पाइप की फिटिंग, देखिए दोस्तों अभी ये इसके साथ ही मिस्त्री लगा हुआ है पानी फिटिंग के लिए, इसने भी अपना काम कर दिया है। ये देखिए दोस्तों ये इस प्रकार का वॉलपेपर है जो कि हमारी छत के नीचे लगने वाला है, जिसके लिए आप ये देख सकते हैं किस प्रकार से लगाने वाले हैं। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों आधा हमारा वॉलपेपर लग चुका है, अभी इसमें ढिलाई बाकी है थोड़ी, इसकी खिंचाई होने वाली है, कॉर्नर से चिपका दिया है। ये इस प्रकार का वॉलपेपर है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मिस्त्री आ चुके हैं गेट लगाने वाले। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमने एल्यूमिनियम का जो बाहर का मेन गेट है वो एल्यूमिनियम का लगवाया है। ये देख लीजिए दोस्तों मिस्त्री लगे हुए हैं। ये हमारा जो स्टूडियो का मेन गेट है बाहर का वो है। ये रात का समय है, काम करते करते कई बार नाइट में भी काम करना पड़ता है। अभी दोस्तों स्टूडियो के अंदर की जो केबिन है उसका गेट और उसका जो भी है फ्रेम बनने वाला है। यहाँ पर ये मिस्त्री लकड़ी का उसका बना रहे हैं और इधर हमने लेट पाथ को अभी जो गेट है वो लगा दिया है। इस प्रकार से पूरा फ्रेम बनाएंगे, मैं आपको आगे दिखाता जाऊंगा।
ये हमारा कंप्यूटर टेबल बनकर रेडी है, इन्होंने बनाया है और इसके जो भी दराजे हैं वो लगने वाले बाकी हैं। ये हमने घर पे ही बनाया है बची हुई लकड़ी से जुगाड़ करके। और ये इसकी दराजे हैं जो कीबोर्ड के लिए है, स्लाइड वाले। छत में जो वॉलपेपर लगा है उसके नीचे हम लकड़ी की एक जो उसको मार्जिन पट्टी बोल रहे हैं, एक इंच की वो लगा रहे हैं ताकि इसके नीचे हम लाइट वगैरह है वो आसानी से लगा सकें स्क्रू कसने के लिए।
तो फ्रेंड्स, हमारे स्टूडियो के अंदर गेट लग चुके हैं और छत छत का जो काम है वो कंप्लीट हो गया है, लाइट फिटिंग हो गई है और ये हमने <clears throat> लकड़ी की पट्टियाँ लगाई है ताकि इस पर अपने लाइट वगैरह लगा सके, ट्यूब लाइट वगैरह, सी एफ एल वगैरह या फिर कोई एल ई डी लगाना चाहे तो लगा सकते हैं। तो ये गेट लग चुके हैं स्टूडियो के, लाइट फिटिंग हो चुकी है। इधर ये स्टूडियो का केबिन तैयार हो गया है गेट लग के। और अंदर से मैं आपको एक बार व्यू दिखा देता हूँ। ये इस प्रकार से अभी रेडी है। बस अब इसके अंदर कुछ नहीं करना हमें, बस थोड़ा सा सेटअप लगाएंगे। अकोस्टिक फोम वगैरह वो है इसके अंदर लगाने वाले हैं। इस प्रकार के जो वो है फोम इसके अंदर पेस्टिंग करेंगे और हम दिखाएंगे आपको, पूरा वीडियो दिखाने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से मैं वो अकोस्टिक फोम इसके अंदर लगाने जा रहे हैं। और ये हमारा स्टूडियो का अंदर का जो है गेट हो गया। ये यहाँ पे ग्लास लगा हुआ है ताकि अंदर वो जो बंदा रिकॉर्डिंग कर रहा है उसका चेहरा दिख जाए। और ये हमारा इसका गेट हो गया, ये यहाँ पे लॉक लगा दिया हमने। ये आप पूरा व्यू देख सकते हैं। अभी हम इस पे लगाएंगे अकोस्टिक फोम।
ये देख लीजिए दोस्तों अकोस्टिक फोम अभी हम यहाँ पर करेंगे इसके ऊपर पेस्ट, जो कि आता है फेविकॉल का फोम फिक्स, उससे हम ये फोम लगाने वाले हैं। फेविकॉल का फोम फिक्स आप मार्केट से ले सकते हैं। ये देख लीजिए फेविकॉल का है फोम फिक्स के नाम से। इससे हम जो है अकोस्टिक फोम हमारी पेस्ट करेंगे पूरे रूम के अंदर। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं अकोस्टिक फोम लगाना। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ।
ये कोस्टिंग फॉर्म लगाना बहुत ही आसान है दोस्तों, देख लीजिए हमने इसकी छत के अंदर जो है लगा दी है स्टूडियो के अंदर। पूरी लग गई छत के अंदर। अभी हमारी दीवारें बाकी हैं, दीवारों पे अभी हम लगाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी हम आपको दिखाते हैं कि हमने किस प्रकार से है वो पूरी कॉस्टिंग फॉर्म इसके अंदर लगा दी है। और हमने ये लगभग पूरे प्रोडक्ट हैं वो लगभग लगभग ऑनलाइन ही मंगवाए हुए हैं, तो मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ये देखिए इसमें पूरी जो है लगा दी है हमने कॉस्टिंग फॉर्म। इस प्रकार से पूरा स्टूडियो हमारा अंदर से रेडी हो गया है। अभी जो फर्श में है वो लगने वाले बाकी है फॉर्म। फर्श में हम लगाएंगे E P E foam. E P E जो वाइट कलर की फोम आती है वो फोम इसके अंदर हम लगाने वाले हैं, जो कि हम फर्श में लगाएंगे और ऊपर से हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए बाहर का व्यू। ये अभी जो स्टूडियो का हमारा रूम है उसके अंदर ये वाइट जो ई पी ई फॉर्म आती है ये हमने लगाई है इसके अंदर, आप देख सकते हैं। ये तीस एम एम की हमने लगवाई है। ये हमें मार्केट से मिली थी वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ में और ये थ्री इंटू सिक्स फिट की होती है। तो ये अभी पूरे रूम के अंदर हम ये लगाने वाले हैं। पूरा वीडियो तो मैं आपको पॉसिबल नहीं है कि दे पाऊँ क्योंकि इसके अंदर काफ़ी टाइम लगने वाला है, दो दिन तीन दिन से ज़्यादा लगेगा पूरे में लगाने के लिए, क्योंकि इसके अंदर हमने लाइट की फिटिंग के बोर्ड हैं वो ज़्यादा लगवा लिए हैं तो कटिंग फिटिंग होने वाली है। तो इस प्रकार से इसके ऊपर फॉर्म फिक्स लगाया और पेस्ट किया, बस आसान सा ही काम है। आगे मैं वीडियो को थोड़ा स्पीड बढ़ा रहा हूँ।
अभी दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ई पी फॉर्म है वाइट, वो हमारी दीवारों पर लग चुकी है, पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पूरी दीवारें हमने कवर कर ली है। आगे का जो भी प्रोसेस है मैं आपको दिखाता जाऊंगा। देखिए इस प्रकार से हमने पूरी दीवारें हैं वो कंप्लीट कर दी है, पूरी दीवारों पे लग गई है अकोस्टिंग फोम। और नीचे फर्श में लगने वाली बाकी है वो सबसे लास्ट में लगेगी। तो अभी आगे का जो प्रोसेस होगा इस पे इस पे दीवारों पे लगेगा कपड़ा, या आप कुछ और भी लगा सकते हैं अगर आपको कुछ और आइडिया आ रहा हो तो। मुझे तो कपड़े का ही आइडिया आया और मैं इस पर कपड़ा ही लगाने वाला हूँ, जो कि एक वेलवेट टाइप का जो कपड़ा आता है वेलवेट, वो कपड़ा मैं इस पर लगाने वाला हूँ। और अंदर का व्यू आप देख लीजिए, ये अंदर का व्यू हो गया और ये बाहर का हो गया। दोस्तों ये है हमारे पास कपड़ा जो कि हम दीवारों पर लगा रहे हैं। उस फोम के ऊपर हमारा जो कपड़ा है वो लग रहा है। अभी इसका काम है वो चालू है, इसको मैं खुद ही लगा रहा हूँ, तो इसलिए मैं इसका पूरा वीडियो आपको नहीं दे पाऊँगा। इस प्रकार का हमने दो कलर में कपड़ा लिया है, उसको सील के और दीवारों पर लगा रहे हैं।
तो देखिए दोस्तों, हमने कपड़ा है वो लगा दिया है चारों दीवारों पर, सभी दीवारों पर कपड़ा लग गया है, गेट पर लग गया है। देखिए इस प्रकार से हमने ये पूरा स्टूडियो तैयार कर लिया है। ये देखिए, ये अंदर का हमारा, ये देखिए इस प्रकार से हमने दीवारों पे जो है चारों तरफ से कपड़ा लगा दिया है। अभी फर्श में लगने वाला बाकी है, फर्श में हम पहले फोम लगाएंगे फिर उसके ऊपर कपड़ा लगाने वाले हैं। ये पूरा व्यू आप देख सकते हैं स्टूडियो का।
तो फ्रेंड्स, आपको स्टूडियो का व्यू दिखा देता हूँ। इसके अंदर हमने लाइटिंग वगैरह कर दी है और ये नीचे फर्श में जो है यहाँ पर हमने फोम लगाकर कपड़ा लगा दिया है, जो कि आपको मैं पूरा व्यू दिखाने वाला हूँ। अभी हमारा studio A to Z ready है और ये देखिए लाइटिंग वगैरह हमने कर दी है। यहाँ पे हमने एलईडी ट्यूबलाइट लगाई है तीन तरफ और इस वाली साइड में हमने नहीं लगाई है क्योंकि यहाँ पे मैं कलरफुल ट्यूबलाइट लगाने वाला हूँ। तो ये इधर हमारा कंप्यूटर सेटअप लगाया है हमने और ये हमारा इधर सीपीयू पड़ा है, एलसीडी एलईडी है ये। ये आईपीएस पैनल है सैमसंग का, जो कि हमने ऑनलाइन मंगवाया है इसको भी। ये आप देख सकते हैं सैमसंग का है, यहाँ पर आपको नाम दिख रहा होगा। और ये है हमारा साउंड मास्टर, राइट का है, ये राइट कंपनी का है। ये भी हमने ऑनलाइन ही मंगवाया है फ्लिपकार्ट से। ये देखिए इसके अंदर कॉम्बो पैक है, पूरा सामान आया है इसके अंदर, स्टैंड वगैरह सब चीज़ें आई है और ये हमने लगा दिया है। और ये देखिए इस प्रकार से हमने जो है वो टेबल का जुगाड़ बनाया था, वो टेबल यहाँ पर हमारे बहुत ही काम आई है। और ये देखिए इस प्रकार से हमने वायर यहाँ से निकाली है और ये स्टूडियो के अंदर आके हमने माइक वगैरह की जो फिटिंग है वो इस प्रकार से कर रखी है। ये देखिए दोस्तों, ये हमने यहाँ पे माइक लगाया है, आगे पॉप फिल्टर लगा हुआ है। ये राइट का ही माइक है, कंडेंसर माइक है राइट का, वो साउंड मास्टर के साथ ही आया है। ये देखिए ये पूरा सेटअप है वो राइट का ही है और इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। ये लगभग 5500 का आया है, पचपन सौ रुपये के तकरीबन आया था। और ये इस प्रकार से अंदर से भी आप इसका पूरा व्यू देख सकते हैं। ऊपर छत में वॉलपेपर लगा हुआ है और नीचे हमने यहाँ पे भी foam E P E white colour वाली फोम लगा के ऊपर कपड़ा लगा दिया है और इसके अंदर भी हमने वो ही फोम लगाकर कपड़ा लगा दिया है, जो कि आप इस प्रकार से देख सकते हैं।
देखिए तो भाई हमारा जो स्टूडियो है वो बिल्कुल रेडी है रिकॉर्डिंग के लिए। तो वो अभी मैं इसमें रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने वाला हूँ। अभी हमने इसका श्री गणेश नहीं किया है, यानी इसका मुहूर्त नहीं किया है। तो जैसे ही इसका हम मुहूर्त करते हैं तो मैं आपको एक छोटा सा वीडियो अलग से दे दूंगा। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमने स्टूडियो कंप्लीट कर दिया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि हमें हमारा ये जो स्टूडियो तैयार किया है वो आपको कैसा लगा। और ये दोस्तों हमारा बाहर का नज़ारा है, ये हमारी छत का नज़ारा है। और ये देखिए दोस्तों, इसमें पूरा कंप्लीट करने में हमें कम से कम तीन महीने से ज़्यादा का समय लग गया है।